ये है दिल्ली दर्पन दिल्ली के अशोक विहार सित लोटस वेदा स्कूल में प्राक्टिस कर रहे खिलाडी अब सफलता का फर्चम भी लहरा रहे हैं ऐसी ही काम्याबी कनिश्का त्यागी ने हासिल की है दिल्ली में कनिश्का दिल्ली स्टेट सब जूनियर और मिनी बैडमिंटन चैंपिन्शिप जीत कर लोटी थी उनका भव्य स्वागत किया गया दिल्ली में 28 सितंबर से 2 अगस तक चली इस चैंपिन्शिप में कनिश्का ने अंडर 11 और 13 दोनों चैंपिन्शिप में गोण पदक हासिल किया कनिश्का के कोच इस काम्याबी से खुश है और उम्मीद जदा रही है कि कनिश्का भविश्य में राश्वरी और अंतराश्वरी पदक भी हासिल करेंगी एक पेरेंट से ज़्यादा अगर कोई खुस होता है तो वो कोची है और जब हारते हैं बच्चे तो दुखी भी कोची होता है सबसे ज़्यादा बट आज ऐसा लग रहा है कि मैनत किया हुआ सहीर रास्ते पर गया सफल हुआ मैनत थोड़ा और भी नेशनल टाइटल लाने इंटरनेशनल टाइटल लाने उसकी दरफ एम करते हुए इसको और ज्यादा मतलब चेरिस ना करते हुए इसको और थोड़ा मेडल के लिए एम कर रहे है कि नेशनल मेडल आजए एक नेशनल टाइटल आजए हमारे यहां पे मैं को अच्छा लगा बहुत जैसे गोल्ड मिडल आया तो दो के टिग्रीज में मेरा गोल्ड आया है बहुत खुशी हुई खेलके और अच्छा लगा फर्स्ट मिडल है दिली स्टेट का अच्छा लगा मैं को बहुत खुशी हुई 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 कनिशका की ये काम्याबी उसके पाथ साल की मेहनत का तो नतीजा है ही लोटस वेरा स्कूल में उपलब इस बैडमिंटन कोट में उसने जम कर प्राक्टिस की है उसकी सुपलब्धी पर कनिशका के अभिभावक भी बेहत खुश है और स्कूल का आभार जता रहे है मेहनत है काफी टैम से ये इंजरी में थी पूर्श एवन इयर हो गया और रमरेंदर सर हैं और डॉक्टर सुबोद मोर हैं जिन्नोंने इसको बहुत अच्छा सुपोर्ट दिया है अनिल गुपता जी है जिन्नोंने कोट हमारे को खेलने के लिए जो सबसे कीमती चीज है ये हमारे को दे रखा इसके लिए और सर का डेडिकेशन और इसकी मेहनत है बच्चे की बहुत अच्छी अशोक विहार डी ब्लॉक सित लोटस वेदा स्कूल में कितने ही खिलाडी अलग-अलग गेम्स की फ्राक्टिस कर रहे है और उनके कोच मानते हैं कि यहां वर्ल्ड प्लास सरिय सुविधाएं है और स्कूल का पूरा सहयोग रहता है ऐसे में निकट भविश्य में और भी खिलाडी दिल्ली और देश के साथ-साथ इस स्कूल का नाम रोशन करें तो हैरानी नहीं होनी चाहिए क्यामरपरसन कमल की साथ काव्या बजाज दिल्ली दरपन टीवी